है गाइस दिस इस सुरसोनी एंड यू आर वाचिंग केंस्टार सो फ्रेंड्स वंस अगें वेल्कम बैक ऑन केंस्टार सो फ्रेंड्स इन टोड़े सेशन आम गोईंग तो डिसकस वित यू अबाउट वन आप तो आज के इस सेशन में हम एक आप के बारे में डिसकस करेंगे जिस एप में आपको केमिस्ट्री के फंडामेंटल से लेके एडवांस तक की सारी चीजे आपको मिल जाएगी एक ही जगे पे खास करके प्रियॉडिक टेवल इन डीटेल में मिल जाएगा तो चलिए मैं आज आपको इस एप से रूबरू कराता हूं तो चलिए स्टार्ट क के बारे में बताने वाला हूं तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं आप इस एप का इंटरफेस या फिर होम पेश कुछ ऐसा दिखाई देता है तो चलिए मैं इस एप के बारे में इस एप का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा या फिर आप आप मुझे कमेंट करके बताएं कि कहेंगे कि आपको इसके जरूरत है तो मैं आपको इसका लिंक सेयर कर दूँगा आपके साथ तो चलिए आज देखते हैं इस एप में क्या स्पेशल है आप कैसे इस एप के माध्यम से केमिस्ट्री को बेसिक से लेकर एडवांस तक इस सा आप देखने को मिलेगा तो चलिए देख लेते पहले होम पेईज पर किया है इस एप में तो यहाँ पर होम पेईज पर आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर आप chemical elements को explore कर सकते हैं चलिए देखते हैं कि हाइड्रोजन को हम हाइड्रोजन के बारे में देखे जैब हम一定要 बारे में जान सकता हूँ चलिए अगर मैं बात करूण के बारे में में जानना чाता हूं गोल्ड के बारे में तो च strs click करना है आपको देखिए गोल्स के बारे में पूरा डिटेल यहां पे मिल जाएगा, गोल्ड का atomic number 79 है, proton, protons, number of protons 79 है, number of electrons जो है, gold के 79 होते हैं, and उसका neutron 118 है, atomic number देखिए, 79 है, number of electron और number of proton जितने elements में होते हैं, उतना ही उसका atomic number होता है, तो देखिए, यहाँ पर आपको सारी detail मिल जाएगी, group number group number 11 से belong करता है, gold period 6 से belong करता है, D block में पाया जाता है, gold का discovery देखिए, middle, east ने किया था, बाद में यहाँ पर आपको धेर सारी information जो है gold के बारे में पता चल जाएगी, ऐसा ही आप 118 element में से किसी भी element को एक click के माध्यम से explore कर सकते हैं, मुझे erbium के बारे में पूरा detail यहाँ पर मिल जाएगा, तो यह तो हमने देखा कि home page पे, जो हमने देखा है, यहाँ पर home page पे कि हम elements को कैसे explore कर सकते हैं, साथ ही और हम क्या जान सकते हैं, यहाँ पर basic chemistry के बारे में आप पूरा detail में जान सकते हैं, basic chemistry, आप सीधा chemistry के definition से start करके, आप matter, elements क्या होता है, यह सारी चीज़े, compound क्या होता है, mixtures क्या होता है, यह सारी चीज़े आप detail में पर सकते हैं, तो चलिए वापी से मैं आपको बता देता हूँ कि अभी तो हमने देखा कि हम, हमने elements को explore किया है, home page पे, चलिए देखते है, topic section में क्या है, तो यहाँ पे, दोस्तों, topic section में हमें basic chemistry के बारे में जानने को मिलेगा, atom के बारे में आप अच्छे से detail में जान सकते हैं, atomic structure and all, देखे, यहाँ पे atomic structure lesson में आपको पूरा electrons का, protons का, neutrons का, पूरा history geography आपको यहाँ पे मिल जाएगा, यहाँ पे देखिए, जैसे ही मैं यहाँ पे, आपको thermodynamics, chemical equilibrium, ionic equilibrium, redox reaction, आपके favorite topic को आप detail में आराम से बैठके पढ़ सकते हैं, जब चाहें, कभी, जब चाहें तब आप पढ़ सकते हैं, analytical chemistry को पढ़ सकते हैं, nuclear chemistry को पढ़ सकते हैं, जब भी भी आप चाहें तब आप पढ़ सकते हैं, क्योंकि यह app जो है, वो online नहीं बलकि offline work करता है, आप एक बार download कर लेंगे, तो आप इसे offline भी कहीं भी, किसी भी समय पढ़ सकते हैं, चलिए देखते हैं, अभी हमने देखा, home page पे हमने elements को explore किया, topics में हमने different topics को explore किया, चलिए देखते हैं, element section में देखिए, again element section में हम हर एक element को detail में explore करेंगे, और अभी हम मैं बात करूँ definitions की, तो definitions में आपको देखिए, बहुत सारी definitions, यहांपे thousands of definitions you will get here, आपको बहुत सारे लगबग हजारो definitions के, हजारो chemical things के आपको definition मिल जाएंगे, यहांपे जैसे की absolute zero क्या होता है, absorbance क्या होता है, आप किसी भी चीज़ का definition यहां से आप पढ़ सकते हैं यहां पे search कर सकते हैं, और आपको यहांपे definition मिल जाएगा, चलिए मैं जानना चाहता हूu mole का definition क्या है, तो मैं आपे mole लिखने होता है, cold symbol, the mole is the size unit of amount of substance, one mole contains exactly 6.022 into 10 rest to the power 23 elements and all, अभी आप किसी भी term का अगर आपको definition चाहिए तो आपको यहाँ पर definition मिल जागा क्योंकि यहाँ पर हजारो definitions को compile करके एक जिगह पर रखा हुआ है और आगे बढ़ते और देखते और क्या हमारे इस app में यहाँ पर हम scientist के बारे में जान सकते हैं साथ यहाँ पर chilledष़ाई को कॉन का रहा यहाँ करते हैं इस one more मिला कड़ किस लQ में इनको अवार्ड मिला यह सारी चीजी आप जो एकदम detail में जान सकते हैं और साथ ही दोस्तों चलिए देखते हैं और क्या है हमें यहाँ पे जानने के लिए बस इतना ही है हमें यहाँ पे जानने के लिए home page पे आगे आपको सारी चीजे मिल जाएगी तो यह जो app है एक बहुत ही अच्छा app है जिसे आप बैटे-बैटे chemistry को explore कर सकते हैं, अपने knowledge को explore कर सकते हैं, अपने दोस्तों को यह आपके बारे में बता सकते हैं, जिससे आपने आपके दोस्त भी chemistry को basics लेके सारी चीज़े समझ सके So thank you very much friends for watching this video till in, thank you Thanks again